मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। फ़िलहाल उन्हें दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि निशंक को कोरोना के बाद होने वाली समस्या की वजह से भर्ती किया गया है। तो आज का दिन काफ़ी अहम माना जा रहा था। आज लग रहा था कि जो असमंजस की स्थिति बनी हुई है परीक्षा को लेकर वो साफ़ हो जाएगी, स्थिति साफ़ हो जाएगी कि आज ये फैसला आना था, लेकिन अब बड़ी खबर ये मिल रही है कि शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की तबीयत बिगड़ गई।
तो दोस्तों सभी ने सुन लिया होगा कि हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी की जो अचानक तबीयत खराब होने के कारण उनको एडमिट करना पड़ा। तो सबसे पहले तो भगवान से दुआ है हमारी, हम भगवान से दुआ करेंगे कि हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी जल्दी ठीक हो जाएं और आप लोग सब भी दुआ करें कि हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी जल्दी से ठीक हो जाएं। बाकी कहना फाइनली ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है बिल्कुल होगा, तय है एग्ज़ाम जून लास्ट और हमारा जो जुलाई फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम आपका जाएगा और फाइनली अब ये है कि एग्ज़ाम होगा, ठीक है। ये सीबीएसई भी कह चुका है, ठीक है, और कई जो बड़े-बड़े सूत्रों के मुताबिक ये बात निकल कर आ रही है, ठीक है। और हमारे मध्य प्रदेश सरकार की बात करें तो दोस्तों मध्य प्रदेश सरकार के लिए भी मध्य प्रदेश सरकार ने फैसला लिया है कि major subject physics, chemistry, math और जिनका बायो है बायो, ठीक है, इनके एग्ज़ाम होंगे। तो आप बराबर अपनी तैयारी में जुट जाइए और कंटिन्यू तैयारी कीजिए, ठीक है, क्योंकि अब पढ़ाई के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, क्योंकि अब जितना तुमने एक साल में पढ़ा था वो तो सब भूल गए हो। अब बस इन्हीं 20-25 दिन में आपको ये कंप्लीट करना है और आपका रिजल्ट वन आना है आपको, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल भी आप कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, बिल्कुल भी, है ना, और कंटिन्यू पढ़ाई करें, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको एक ये भी खुशखबरी देना चाहता हूँ कि कल से दोस्तों आपको, कल या परसों से आपको ये जो नए मॉडल टेस्ट है ना, जो मेरे द्वारा बनाए गए हैं, ठीक है, उनको मैं प्रोवाइड करूँगा, तो उनको भी आप बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि उनसे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, ठीक है। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच, है ना, मिलते हैं अगली वीडियो में।